आपके पास lava blaze 2 है, 2 pro है या फिर 2 5g है, तो उसके अंदर मैसेज नोटिफिकेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो उसको करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले मैसेज पे टैप करेंगे, करना है और यहाँ पर आपको दिख जाएगा थ्री डॉट, इस पर जाना है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सेटिंग का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना होता है। करने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जनरल का ऑप्शन, इस पर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन, इस पर आपको टैप कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलता है। तो सबसे पहले ऊपर की साइड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऑल ऑल मैसेज नोटिफिकेशन। अगर आप इसको बंद कर देते हो तो सारा का सारा आपका नोटिफिकेशन का ऑप्शन बंद हो जाता है। तो आपको इसको बंद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको ऑन करना है। बाकी यहाँ से आप जाके एक एक करके आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो। तो करना क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इनकमिंग मैसेज, इस पर आप जाएंगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा शो नोटिफिकेशन। तो अगर आप चाहते हैं कि लॉक स्क्रीन पर नोटिफिकेशन शो करे तो इसको आपको इनेबल कर देना है। बाकी अगर आपको हाइड रखना है तो इसको आपको बंद कर देना है। बाकी यहाँ पर आपको साउंड के लिए होता है, अगर आपको साइलेंट रखना है, कोई भी नोटिफिकेशन या मैसेज आए तो आपका फ़ोन साइलेंट रहे तो इस पर कर लेंगे। बाकी अगर आपको साउंड भी चाहिए तो आपको डिफ़ॉल्ट पे कर लेना होता है। बाकी यहाँ पर आपका पॉपअप स्क्रीन है तो इसको आपको इनेबल करके रखना है। बाकी साउंड है तो यहाँ से आप जाकर डायरेक्टली जो भी आपको साउंड लगाना है यहाँ से लगा लेंगे। बाकी रही बात, अगर आपको डाउनलोडेड साउंड लगाना है, यानी जो आपके फ़ोन में ऑलरेडी हैं उसको लगाना है, तो इस पर आपको टैप कर लेना है। यहाँ पर आपको लास्ट में जाओगे ऐड ringtone का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको टैप कर लेना है। अब जो भी आपके फाइल में या फिर आपने जो डाउनलोड कर रखा होगा यहाँ पर आपका शो कर जाएगा, यहाँ से लगा लीजिएगा। लगाने के बाद ओके करना है। बाकी यहाँ पर आपका वाइब्रेशन का ऑप्शन आता है तो इसको आप इनेबल कर लोगे तो जब भी कोई इनकमिंग मैसेज आता है तो वाइब्रेशन आपका फ़ोन होना चालू हो जाएगा। बाकी यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपका तीन ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको देख रहे होंगे lock show all notification contact, यानी कि जब इस पर टैप करोगे तो चाहे आपका ऐप का नोटिफिकेशन हो या फिर आपके कंटेक्ट का नोटिफिकेशन हो, सारा लॉक स्क्रीन पे शो करेगा। बाकी इस पर जब आप करोगे तो इस पर सिर्फ आपके जो ऐप के नोटिफिकेशन होंगे वो आपका शो करेगा, बाकी जो कंटेक्ट का होगा वो आपके लॉक स्क्रीन पे शो नहीं करेगा। बाकी तीसरा ऑप्शन होता है कि आपका कोई भी नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन पे नहीं शो करेगा। बाकी अब आपको दिख जाता है नोटिफिकेशन डॉट, तो इसको आपको इनेबल कर लेना है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में करने लीजिएगा। बाकी करना है बैक, यहाँ पे आपको सेम प्रोसेस वही करना है बैकग्राउंड टास्क के लिए, वही सेटिंग होती है। यहाँ पे आपको अपने हिसाब से इसको कस्टमाइजेशन कर लेना होता है। करना है बैक। बाकी आप आपको दिख जाएगा बबल, अगर आपको बबल लगाना है यानी कि कभी भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक फ्लोटिंग टाइप का ऐसे मूव करता रहता है। तो अगर आपको बंद करना है तो यहाँ से आपको जाना है नथिंग can bubbles पे कर लेना। तो बाकी जिनको लगाना है उनके लिए आपको करना क्या है, ऊपर वाले पे जब टैप करोगे तो चाहे ऐप का नोटिफिकेशन हो या फिर आपका कोई कंटेक्ट का नोटिफिकेशन हो तो सारे पे वो बबल्स बनेगा। बाकी अगर आप इस पे कर देते हो बीच वाले पे तो इस पे सिर्फ आपका सिलेक्टेड है, यानी कि जो आपके फ़ोन में नंबर सेव होंगे उसका पे बबल्स बनेगा, बाकी दूसरे नंबर पे नहीं बनेगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।